Hello students, welcome to our YouTube channel science world. तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं Dirac Notation के बारे में, जिसमें होता है एक Ket space, एक होता है Bra space, और भी बहुत सारी चीज़ों की बात करेंगे हम लोग आने वाले वीडियोज़ में। तो इसमें हम लोग जानेंगे पहले Ket space क्या होता है, Bra space क्या होता है, और इससे रिलेटेड हम लोग कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे वीडियो के एंडिंग में। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें। तो सबसे पहले जान लीजिए कि जो Dirac Notation है हम लोगों का, उसमें दो हम लोगों के स्पेस बेसिकली यूज़ होते हैं, एक होता है Ket space, एक होता है Bra space.
तो एक Ket space और Bra space है क्या? असल में ये एक स्टेट को या ऑफ द सिस्टम को रिप्रेजेंट करने का तरीका है of a vector space by vector space. तो ये हम लोगों का कुछ नहीं बल्कि एक वेक्टर स्पेस है। आप Ket को इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं और ब्रा को इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, और ये हम लोगों का complete information about its physical state हम लोगों का रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, Ket और ब्रा जो होते हैं उसको हम लोग linear combination of vector space भी लिख सकते हैं। किस तरीके से, जैसा कि आप लिख सकते हैं कि सी वन ये ket of alpha plus C two, sorry इसको मैं फिर से लिख देता हूँ, C one ket of alpha plus C two ket of alpha, alpha one alpha two. ठीक, इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं। तो ये हम लोगों का रिप्रेजेंटेशन है लीनियर कम्बिनेशन। इसके बाद हम लोग मल्टीप्लिकेशन अगर आप देखेंगे Ket का, तो ये हम लोगों का कुछ इस तरीके से होता है कि सी वन जो अल्फ़ा होता है Ket ऑफ अल्फ़ा, ये हम लोगों का आप ये होता है, ये अल्फ़ा सी वन भी आप लिख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे सी वन क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर है। ठीक है, स्केलर भी आप समझ सकते हैं या फिर कोई कांस्टेंट भी समझ सकते हैं, लेकिन अगर आप सी वन को कॉम्प्लेक्स नंबर समझेंगे तो ज़्यादा उचित होगा। अगर यहाँ पे हम लोगों का C one is equal to zero हो जाता है तो जो हम लोगों का Ket space है, आप देख सकते हैं जो अल्फ़ा है, ये हम लोगों का क्या होगा, नल वेक्टर होगा। क्या होगा, नल वेक्टर। अगर सी वन ज़ीरो है नल वेक्टर होगा, अगर सी वन ज़ीरो है, ठीक, इतना आप लोगों को समझ में आएगा। और यही सब चीज़ें कॉन्सेप्ट Bra space के लिए भी लागू होती हैं। और हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने लिखा हुआ है कॉलम और यहाँ पे रो लिखा हुआ है, यानी जब अगर हम लोग Ket को, अ, कॉलम मैट्रिक्स के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं A B C and A B C are nothing but the constant, या फिर आप लोग उसको कह सकते हैं कि C one C one C one C two जो भी होता है वो होता है। ठीक, और वहीं पे Bra space को आप लोग रो मैट्रिक्स के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो। यहीं पे ए बी सी क्या है, रियल नंबर्स, यानी वही जो कॉम्प्लेक्स नंबर है, आयोटा हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, यानी real number. This is the concept. उसके बाद हम लोग कुछ इसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले मैंने आप लोगों को ये बता दिया है कि ये हम लोगों का सी वन इंटू अल्फ़ा जो होगा ये होगा equal alpha into C one के। ठीक, ये याद रखिएगा, this is a important property two. Now एक और प्रॉपर्टी जब हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, तो जो प्रॉपर्टीज़ है हम लोग उसको डिस्कस करने जा रहे हैं कि जो हम लोगों का साई है, Ket ऑफ साई, वो A one phi one plus A two phi two, आप जैसा कि देख पा रहे हैं।
ये चीज़, ठीक। इसमें आप लोग देख पा रहे हैं कि ए बी जो सी आएगा आगे नेक्स्ट, वो हम लोगों का कुछ नहीं बल्कि हम लोगों का होगा complex number. Phi one phi two is a vector space, ket vector आप कह सकते हैं बेसिकली, ठीक। तो हम लोग इसको ये क्या है, लीनियर कॉम्बिनेशन है, ठीक। और वहीं पे आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों का जो उसके करस्पॉन्डिंग केट स्पेस के करस्पॉन्डिंग हमेशा एक ब्रा स्पेस होगा, उसको हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ यू कैन सी दैट कि ए यहाँ पे ए कॉन्जुगेट हो गया है, ठीक है। यानी वन प्लस अगर आयोटा होगा, मान लीजिए वन प्लस आयोटा है, अगर आप उसका कॉन्जुगेट लेंगे तो वन माइनस आयोटा हो जाएगा। एंड आप लोगों का जो फाइव वन है, ये केट फाइव वन है, तो ये ब्रा फाइव वन हो जाएगा। Similarly for second part and similarly for आगे, ठीक है। This is also an important property. इसके बाद हम लोगों का आप देखिए जो हम लोगों का ए साई है इज इक्वल टू ए, अगर यहाँ पे कोई स्केलर या फिर कांस्टेंट है तो केट के साथ अगर वो ऑपरेट करता है तो वो हमेशा बेसिकली बाहर आ जाता है, ठीक। लेकिन वही वो साई के बाद में अगर ऑपरेट कर रहा है, ब्रा है, तो वो हमेशा बाहर आएगा, तो वो कॉन्जुगेट के फॉर्म में आएगा, ठीक। यहीं पे मैं बताना चाहता हूँ कि ये प्रॉपर्टी, इससे पहले आप लोग अगर ये प्रॉपर्टी ना समझ में आए तो उससे पहले ये समझ लीजिए जो हम लोगों का ये आएगा, ये सॉरी एक सेकेंड, हम लोगों का ब्रा साई जो होगा वो करस्पॉन्डिंग होगा उसके साई फाई के, इसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लेते हैं, ठीक है, ठीक है। अगर मान लीजिए इसके पहले कोई हम लोगों का स्केलर लगा हुआ है तो उसका भी कॉन्जुगेट लेंगे। अब इसको मैंने यहाँ पे ऐसे क्यों लिखा, क्योंकि जब हम लोग इसको वेक्टर के फॉर्म, मैट्रिक्स के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं तो हम लोग उसका क्या करते हैं, अगर हम लोगों का ये ब्रा है, ब्रा है यानी हम लोग रो फॉर्म में लिखेंगे तो उसको हम लोग कॉलम में बदलेंगे और उसका हम लोग कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ले लेंगे, ठीक है। उससे पहले अगर मैं आप लोगों को ये वाली प्रॉपर्टी समझाने से पहले आप लोगों को इनर प्रोडक्ट के बारे में भी बताना चाहूँगा। इनर प्रोडक्ट और आउटर प्रोडक्ट, इनर प्रोडक्ट और आउटर प्रोडक्ट यहाँ पे मैंने लिख रखा है। इनर प्रोडक्ट और आउटर प्रोडक्ट में क्या होता है कि इनर प्रोडक्ट में आप लोगों का अगर आप लोग पहले ब्रा लिखते हैं फिर केट लिखते हैं, ठीक, जब मल्टीप्लाई करते हैं मतलब ऑपरेट करवाते हैं एक दूसरे के ऊपर, मल्टीप्लिकेशन नहीं बल्कि ऑपरेट कराते हैं, तो कुछ इस तरीके से आता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, ब्रैकेट कहते हैं। वहीं पे एक आउटर प्रोडक्ट होता है, यानी पहले केट लिखते हैं फिर ब्रा लिखते हैं, इसको हम लोग केट ब्रा कहते हैं, ठीक। तो ये ऑपरेशन है, ठीक। तो यही हम लोगों का इनर प्रोडक्ट है और दूसरा वाला हम लोगों का आउटर प्रोडक्ट है। तो यहाँ पे मैं उसको उसी तरीके से रिप्रेजेंट करके लिख रहा हूँ। तो यहाँ पे जो हम लोगों का फाई साई इनर प्रोडक्ट का फाई साई फाई है, ये हम लोगों का होता है inner product of phi psi का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, ठीक। ये उल्टा हो जाता है, जो केट में है वो ब्रा में चला जाता है और जो ब्रा है वो केट में बदल जाता है। This is an important property. Now अब ऑर्थोगोनल स्टेट और ऑर्थोनॉर्मल स्टेट आई थिंक आप लोगों ने सुन रखा होगा कहीं ना कहीं। ऑर्थोगोनल और ऑर्थोनॉर्मल मैं थोड़ा सा डिस्कस करना चाहूँगा ब्रीफ में। यहाँ पे ऑर्थोगोनल क्या होता है और ऑर्थोनॉर्मल क्या होता है ना। ऑर्थोगोनल एंड ऑर्थोनॉर्मल आप लोगों ने सुन रखा होगा कि जो हम लोगों का साई एम और साई एन मान लीजिए इंटीग्रेशन, ठीक, minus infinity to plus infinity d tau जो हम लोगों का होता है, तो ये हम लोगों का क्या होता था, डेल एम एन, ये हम लोग इंटीग्रल फॉर्म में लिख रहे हैं। लेकिन अगर हम लोग इसको हम लोग वेक्टर स्पेस के फॉर्म में लिखेंगे तो ये हम लोगों को कुछ इस तरीके से होगा, साई फाई साई एन, ये एन है, ठीक। तो जब ये हम लोगों का होगा, ये भी हम लोगों का डेल एम एन होगा, ठीक। ये हम लोगों का वेक्टर के फॉर्म में है। Now this del M N, अब मैं इसके बारे में कुछ और बताना चाहूँगा कि जो हम लोगों का ये यहाँ पे डेल एम एन है, ये हम लोगों का क्या होता था, ये होता था या तो वन या तो zero, one for m is equal to n, और यहीं पे ज़ीरो किसके लिए होता था, जब when m does not equal to n. यहाँ पे मैं ये बताना चाहता था। साई फाई और एम और साई एन को थोड़ा याद रखिएगा। तो यहाँ पे मैं ऑर्थोगोनैलिटी और ऑर्थोनॉर्मेलिटी के बारे में यहाँ पे डिस्कस कर लूँ थोड़ा सा कि जो देखिए साई फाई के साथ हम लोगों का केट है तो वो ज़ीरो आ रहा है, और साई साई के साथ हम लोगों का केट और ब्रा का जब इनर प्रोडक्ट आ रहा है तो वन आ रहा है। यहीं पे आप इसको फाई के लिए भी कह सकते हैं, ठीक। फाई फाई हम लोगों का जो inner product of phi phi भी वन ही आएगा, ठीक। कोई भी अगर आप लोग कंडीशन ऑर्थोनॉर्मल दिए तो अगर उसका फाई साई होगा वो हमेशा ज़ीरो होगा। फॉरबिडन स्टेट्स के बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। फॉरबिडन स्टेट्स क्या होता है, जैसा कि आप देख सकते हैं हम लोगों का किट ब्रा के साथ ऑपरेट कर रहा है, ब्रा केट के साथ ऑपरेट कर रहा है, लेकिन, लेकिन हम लोगों का सेम नहीं ऑपरेट करेगा, यानी केट केट के साथ ऑपरेट नहीं करेगा और ब्रा ब्रा के साथ कभी भी एग्जिस्ट नहीं करेगा, इसे हम लोग फॉरबिडन स्टेट कहते हैं। उसके बाद आता है स्क्वावर्स इनइक्वालिटी। इसको हम लोग आप जो भी प्रोनाउंस करते हो, प्रोनाउंसिएशन आप जो भी प्रोनाउंस करना चाहें वो कर सकते हैं। यहाँ पे आप इनइक्वालिटी देख सकते हैं कुछ इस तरीके से कि हम लोगों का modulus of inner product of phi psi is का square is always less equal than inner product of phi phi and inner product of psi, ठीक। और इनर प्रोडक्ट और आउटर प्रोडक्ट के बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर ही लिया हुआ है, और यहाँ पे हम लोगों ने ऑर्थोगोनैलिटी और ऑर्थोनॉर्मेलिटी के बारे में डिस्कस किया हुआ है। अब मैं थोड़ा सा आप लोगों को कुछ और हिंट करना चाहूँगा कि जो हम लोगों का, मान लीजिए हम लोगों को कोई भी एक केट साई दिया हुआ है, मान लीजिए केट साई दिया हुआ है कोई ऐसे, ये टू है, यहाँ पे आयोटा है, ये वन प्लस आयोटा है, ठीक, ये दे हुआ है। और आप लोगों से क्या पूछता है कि आप लोगों से पूछ लेता है कि आप लोग इसका ब्रा, ब्रा ऑफ साई निकालिए, तो आप लोग कैसे निकालोगे? ये मैंने ऊपर बताया हुआ था, लेकिन मैं आप लोगों को क्वेश्चन से समझाना चाहता हूँ कि ये आप लोगों को कॉलम में दिया हुआ है, केट तो हमेशा कॉलम में होता है। इसको सबसे पहले आप लोग रो में कन्वर्ट कर लीजिए, twice iota and one plus iota, ठीक। इसका आप लोगों को कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लेना है ना। After taking the complex conjugate what will you see, आप लोग ये देखोगे कि आप लोग इसको मैं मिटा दे रहा हूँ। अब यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, अगर टू का हम लोग कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लेंगे तो माइनस आयोटा और वन प्लस आयोटा का हो जाएगा one minus iota. This is the required आप लोगों को करस्पॉन्डिंग आप लोगों के इस, इसके, इस मैट्रिक्स के करस्पॉन्डिंग आप लोगों की जो ब्रा मैट्रिक्स होगी वो ये होगी, ब्रा वेक्टर होगा जो, ठीक। अब ना इससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चंस करने जा रहे हैं, जिसके लिए आप लोग बेसिकली काफ़ी उतावले थे। यहाँ पे आप लोगों का ये पहला क्वेश्चन, ठीक। नाउ कंसिडर द फॉलोइंग, आप लोगों को दो ठो आप लोगों को केट वेक्टर दे रखा हुआ है, ket space, आप लोगों को ये फाई एंड साई, ठीक। आप इसको डिस्कस करना है, इसमें आप लोगों को क्या पहले फाइंड करना है, फाइंड ब्रा ऑफ फाई, ये तो आप लोग आराम से निकाल सकते हैं। इसका आपको पहले क्या करना पड़ेगा, कॉलम में है रो में कन्वर्ट कीजिए एंड टेकिंग कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट। उसके बाद आप लोगों को inner product of phi psi निकालना है। ये कैसे निकालना है, पहले तो आप लोगों ने पहले पार्ट में ये निकाल ही लिया हुआ है। अब उसके साथ आप लोगों को क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना है, क्योंकि ये जो आया होगा आप लोगों का ये वाला पार्ट, ये भी एक मैट्रिक्स आया होगा। ये कौन सा मैट्रिक्स होगा, रो मैट्रिक्स, ठीक, वन इंटू थ्री, ठीक, और ये थ्री इंटू वन वाली है, ठीक। आप लोगों की ब्रा ऑफ फाई बनेगा, वो कितने की बनेगी, वो कितने की बनेगी, वन इंटू थ्री की बनेगी। जब उसका आप लोग मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब ऑपरेट करवाओगे, तो वन इंटू वन की एक मैट्रिक्स बनेगी, जिसका सोल्यूशन मैं आप दोनों को, दोनों का सोल्यूशन यहाँ पे करके रखा हुआ है, आप लोग देख के समझ सकते हो। First part of the question जो कि आप लोग आसानी से निकाल ही लिए होगे, ठीक। Now second part of the question देखिए, वही मैट्रिक्स बनी है, उसको मैंने मल्टीप्लाई करवा दिया है, ऑपरेट करवा दिया है इसके साथ। Now the answer will be seven plus eight iota, ठीक। इतना आसान क्वेश्चन था और ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं ना।
तो दूसरा क्वेश्चन जो हम लोग डिस्कस करते हैं उसमें आप लोगों को दिया हुआ है केट साई दिया हुआ है और केट फाई दिया हुआ है, और ए वन ए टू क्या दिया हुआ है, ऑर्थोनॉर्मल दिया हुआ है। आप लोगों को कैलकुलेट करना है ket of psi plus phi and bracket of, sorry bra of psi plus phi. और उसके बाद दूसरा क्या एवैल्यूएट करना है, ket inner product of phi psi and psi phi. और पूछना है, पूछ रहा है कि आर दे इक्वल और नॉट. तो उससे पहले मैं बता दूं कि जो आप लोग देख रहे हैं कि साई फाई जो आप लोगों को दिया हुआ है, यहाँ पे आप लोगों को जो दे रखा हुआ है, इसको देख के डरिए मत सबसे पहले कि जो ये है साई प्लस फाई केट है, इसको आप लोग कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ket of psi plus ket of phi. इसमें आप लोगों को कुछ नहीं करना है, बेसिकली ऑपरेट कर देना है, एडिशन करना है। किसके साथ, ए वन ए वन के साथ ऐड होगा जैसे पहले करते थे, ए टू ए टू के साथ ऐड होगा, बहुत आसान है। और वैसे ही आप लोग कैसे, पहले ब्रा निकाल लीजिए, फिर उसका ब्रा ऑफ फाई निकाल लीजिए। आप लोगों को क्या करना है, दोनों को ऐड करना है। जो दूसरा वाला पार्ट है इसी में का कि साई प्लस फाई ब्रैकेट, इसको आप लोग फाई प्लस साई लिख सकते हो, ठीक। इसमें तो कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, नो प्रॉब्लम, ठीक। अब इसके बाद में जो दूसरा पार्ट है इसमें मैं डिस्कस करना चाहूँगा कि आप लोगों को जो कैलकुलेट करना है वो है phi inner product of phi and psi. Now आप लोग को ड्यूरिंग द प्रोसेस आप लोग जो ब्रा ऑफ साई तो निकालोगे, ब्रा ऑफ फाई निकालोगे, केट ऑफ फाई से मल्टीप्लाई करोगे। मल्टीप्लाई कैसे करोगे, तो इसमें जो ए वन ए वन के साथ मल्टीप्लाई होगा, जैसा कि मैंने बताया था कुछ इस तरीके से आएगा, ए वन ए वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या है, ऑर्थोनॉर्मल है यानी वन हो जाएगा। ए टू ए टू के साथ मल्टीप्लाई होगा यानी वन हो जाएगा, ऑर्थोनॉर्मल है। वहीं पे जो उल्टा है कि मतलब ए वन ए टू के साथ जब ऑपरेट करेगा तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ठीक। वहीं पे मैंने बताया हुआ था कि ए वन ए टू के साथ करेगा तो ऑर्थोगोनल हो जाएगा, वहीं ए टू ए वन के साथ करेगा तो वो पार्ट भी ज़ीरो हो जाएगा, यानी ए वन ए वन के साथ जो ऑपरेट करेगा वो वाला पार्ट बचेगा और ए टू ए टू के साथ जो ऑपरेट करेगा वो वाला पार्ट बचेगा। तो इसका सोल्यूशन मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे दिया हुआ है सोल्यूशन हम लोगों का।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं फर्स्ट पार्ट का आंसर जो कि आप लोग सिंपली ऐड करके निकाल सकते थे, और सेकंड पार्ट का आंसर उसी का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट करके भी आप लोग निकाल सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया था ket is nothing but the complex conjugate of bra. Now second part of the question is this कि आप लोगों को साई पहले निकालना है ब्रा, और उसका फाई के साथ आप लोगों को कम जब ऑपरेट करवाएंगे तो ए वन ए वन के साथ ऑपरेट करेगा। ये देखिए A one A one three iota into minus one plus three iota हो जाएगा, और जब सेवन प्लस टू क्या होता है फोर्टीन, आयोटा स्क्वायर होता है माइनस, तो minus fourteen plus three iota ये आ गया हम लोगों का। और सिमिलरली उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ले लिया तो minus fourteen minus three iota वही चीज़ आ जाएगा। तो इसको आप इस तरीके से भी कर सकते थे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। होप आपको वीडियो समझ में आया हो, पसंद आया हो। अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करिएगा एक चैनल को। Thank you for watching the video.